Hello friends, welcome you are. कैसे हैं आप सब? आई होप फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं October 2024 आप लोगों के लिए करियर और ग्रोथ के रिगार्डिंग कैसा रहने वाला है। ऑल राइट, हमारे पास टू कार्ड्स हैं। फर्स्ट है हमारा stork, this one, and second है हमारा house, that one. I hope ये दोनों ही कार्ड्स आपको क्लियरली दिख रहे हैं। आपको इनमें से वन कार्ड चूज करना है। Time stamp friends description box में गिवन है। आई होप आप लोगों ने अपना कार्ड चूज कर लिया होगा। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं आपने कौन सा पाइल चूज किया है। वेलकम पाइल नंबर वन, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा स्टॉर्क का कार्ड चूज किया है। We are going to check October 2024 आपके करियर और ग्रोथ के रिगार्डिंग कैसा रहेगा। ठीक है, जल्दी से फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, पॉजिटिव एनर्जीज को एक्सचेंज करें। फ्रेंड्स ओवरऑल एनर्जीज आपकी ऐसी रहेंगी कि आप एफर्ट्स प्रैक्टिकली तो करियर पे लगाओगे, इम्प्रूवमेंट पे लगाओगे, लेकिन बेसिकली आपका मन रिश्तों को लेकर बेचैन रहेगा, परेशान रहेगा। आपका फोकस आपके लव लाइफ और रिलेशनशिप ज़्यादा रह सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोग एलोन फील कर सकते हैं, अपने लव्ड वंस को मिस कर सकते हैं एंड ऐसा लग रहा है उन्हें स्टॉक कर सकते हैं, उनके बारे में बहुत डीपली सोच सकते हैं। वैसे भी फ्रेंड्स जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है वो बहुत ही काइंड हार्टेड काइंड हार्टेड इंसान है, फैमिली ओरिएंटेड है, लविंग है, केयरिंग है। फ्रेंड्स ऐसा लग रहा है कि ओवरऑल एनर्जी आपकी रहेगी इस month heart chakra activation, with it third eye chakra activation, and ऐसा भी मैं स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप अपने करियर को लेकर कोई सॉलिड एक्शन लोगे। आपका दिल जो कहता है इस महीने आप वो करोगे। एंड डेफिनेटली जो प्रपोजल्स, जो डोर आपके लिए बंद है रिगार्डिंग योर करियर, डेफिनेटली आप उनके ओपन होने का बड़े ही पेशेंस के साथ वेट करोगे। ठीक है, ये एनर्जीज आपकी ओवरऑल है। आप में से थर्टी एट किसी की एज हो सकती है, ट्वेंटी सिक्स हो सकती है, थर्टी हो सकती है एंड किसी की एज सेवनटीन या एटीन भी हो सकती है।
फ्रेंड्स, अगर मैं करियर के रिगार्डिंग बात करूँ तो ऐसा लग रहा है कि जैसे इस मंथ आपको कोई विक्ट्री, कोई सक्सेस, कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है, जिसकी वजह से आसपास के लोग आपको बहुत अप्रिशिएट करेंगे, आप सेलिब्रेट करोगे एंड उस सक्सेस को एंजॉय करोगे। अगर आप स्टूडेंट हैं तो किसी एग्ज़ाम को आप क्रैक कर लेंगे। अगर आप कहीं वर्क कर रहे हैं तो कोई प्रमोशन आपको मिलेगी एंड अगर आप जॉब के लिए सर्च कर रहे हैं तो हो सकता है गुड और स्टेबल जॉब आपको मिले। अब हम टारो से चेक कर लेते हैं कि जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है October 2024 उनके करियर के रिगार्डिंग Kaisa rahega। द मून रिवर्स में आया है तो ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि आप में से कुछ लोग ना थोड़े से इनसिक्योर से रह सकते हैं। हो सकता है ऐसा फील करें कि you know आपके लाइफ में जो आ रहा है या जो चल रहा है करियर या जो पैसा आ रहा है पता नहीं वो सिक्योर है भी या नहीं। एक इनसिक्योरिटी सी आपको परेशान कर रही है, एविल आई, नेगेटिव एनर्जी, किसी की नज़र लगना या फिर अंदर से एक इनसिक्योरिटी कि यार आज तो प्रोग्रेस मिल रही है, सक्सेस मिल रही है, ऐसा ना हो कल चली जाए। वो थॉट आपके मन में एडवांस में आ रहे हैं। आपके कलीग, आपके कंपटीटर आपको डिमोटिवेट करें, ह्यूमिलेट करें या आपको ट्रिगर करें, उसके चांसेस इस मंथ में बनेंगे। ठीक है, ऐसा भी लग रहा है फ्रेंड्स कि आप लोग बहुत कॉन्फिडेंट रहेंगे, स्मार्टली सारी प्रॉब्लम से बाहर निकलेंगे एंड इस मंथ आपके करियर के रिगार्डिंग, ग्रोथ के रिगार्डिंग, इम्प्रूवमेंट के रिगार्डिंग जो भी गोल्स हैं वो अचीव होंगे। ठीक है, आप अच्छे मैनिफेस्टर रहेंगे, मैजिशियन की एनर्जी में रहेंगे, साम दाम दंड भेद सबको अपनाकर आप अपने करियर में अपने गोल्स को क्रैक करेंगे। फ्रेंड्स, आप में से कुछ लोगों की एनर्जी में ना कुछ नंबर्स और डेट्स हैं जो इम्पोर्टेंट हो सकती हैं एंड they are one nineteen, twenty eight, ten, seven sixteen, twenty five, ठीक है, eight seventeen, twenty six, nine eighteen, twenty seven. ये नंबर, ये डेट्स आप में से कई लोगों के लिए इम्पोर्टेंट और प्रोमिनेंट हो सकती हैं। ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स करियर के रिगार्डिंग आपको कहीं ट्रैवल करना पड़े, आपको प्रमोशन मिले एंड आप कहीं पोस्टिंग चेंज करो, या आप में से कुछ लोगों का वीज़ा लग जाए एंड आप लोग विदेश जाकर सेटल डाउन हो जाओ, उसके चांसेस इस मंथ ना बहुत स्ट्रांग बनने वाले हैं।
हर्मिट, ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि जो रिश्ते जो रिश्ते आपकी करियर के ग्रोथ में बाधा क्रिएट करते हैं, कहीं ना कहीं उनसे आप लोग ब्रेक लोगे, उन्हें आप बहुत ज़्यादा कंसिडर नहीं करोगे। आपका मैक्सिमम फोकस आपका करियर रहेगा इस पूरे मंथ, ठीक है। वैसे तो आप हमेशा से फैमिली ओरिएंटेड हो, रिश्तों के मैटर आपके दिल में तो ज़रूर रहेंगे, बट आप उन मैटर्स को अपने करियर को स्पॉइल करने बिल्कुल नहीं दोगे, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि आप अपनी अथॉरिटी और पावर में रहोगे एंड करियर के रिगार्डिंग कोई विश इस मंथ सडनली अनएक्सपेक्टेडली आपकी पूरी होने वाली है। कॉन्ग्रेचुलेशंस इन एडवांस। अगर फ्रेंड्स मैं जोडियक्स की बात करूं तो यहाँ पर Cancer, Pisces, Scorpio, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries and Taurus energy बहुत प्रोमिनेंट है। अब मैं चेक कर लेती हूँ एंजल्स क्या कह रहे हैं अक्टूबर मंथ में आपके लिए, क्या एडवाइस, गाइडेंस और मैसेजेस दे रहे हैं। फ्रेंड्स, ये रीडिंग आपसे कितनी रेजोनेट करी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ज़्यादा क्लैरिटी के लिए आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं। ईजिली मुझे व्हाट्सएप कर कर मेरा व्हाट्सएप नंबर, रीडिंग की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। यूनिवर्स भी आपको यही कह रहा है जो मैंने आपको शुरू में कहा था कि आप इस मंथ अथॉरिटेटिव रहोगे, अपने डिसीजंस, अपने एक्शंस खुद लोगे और आपको वो काम करना है, अथॉरिटेटिव रहना है, अपने एक्शंस, अपने डिसीजंस खुद से लेने हैं। देयर इज़ समथिंग बेटर. इस मंथ में आपका करियर एक पड़ाव आगे जाएगा, गुड से बेटर हो जाएगा, ठीक है। डोंट स्टॉप, आपको रुकना नहीं है, परेशान नहीं होना है, ट्रस्ट रखना है कि आपकी लाइफ में सब होगा और डेफिनेटली अब आप रेडी हो उस सबको अचीव करने के लिए। Congratulations friends, may God bless you and take care. Hello friends, welcome. जिन्होंने ये पाइल नंबर टू चूज़ किया है house, we are going to check October का मंथ आपके करियर के रिगार्डिंग Kaisa rahega। ऑल राइट, जल्दी से फ्रेंड्स पॉजिटिव एनर्जीज को एक्सचेंज करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है अक्टूबर 2024 उनके लिए Kaisa rahega। ओम गौरी शंकराय नमः। ओ my God, woman holding a coin. ये कार्ड तो ऑलरेडी मुझे ये चीख चीख कर बता रहा है कि इस मंथ तो आप एक्सपेक्टेड ही नहीं बल्कि अनएक्सपेक्टेड प्रोग्रेस, ग्रोथ और अचीवमेंट हासिल करोगे। ऐसा भी बहुत स्ट्रांगली लग रहा है कि जैसे you know आप इतना पैसा कमाओगे, इतने सक्सेसफुल हो जाओगे कि आसपास के लोग आपको देखकर जेलस फील करेंगे, ठीक है। तो इस मंथ आपका वीनस बहुत स्ट्रांग रहेगा, जिसकी बदौलत करियर में ड्रास्टिकल पॉजिटिव चेंजेस आते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप में से किसी की एज 42 हो सकती है, 34 हो सकती है, 50 हो सकती है। आप में से कुछ लोगों के लिए 4 22 13 31, 3 12 21 30, 2 11 29 20, 5 14 23 नंबर्स और डेट्स इंपॉर्टेंट और प्रोमिनेंट हो सकते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि इस मंथ ना आप बहुत स्पिरिचुअल रहोगे, डाउन टू अर्थ रहोगे, काम डाउन रहोगे। आप करियर के रिगार्डिंग बहुत अच्छा अचीव करोगे एंड उस पैसे को यूटिलाइज करोगे री इन्वेस्टमेंट में, फ्यूचर प्लान्स में एंड साथ ही में उसमें से कुछ पैसों को आप डोनेशंस में भी यूज़ करने वाले हो। ऐसा लग रहा है इस मंथ, कहते हैं ना कि जैसे ही हमारा करियर ग्रो होता है ना, हमारे अंदर एक पावर, एक अथॉरिटी, एक कॉन्फिडेंस आता है। तो इस मंथ ना वो आता हुआ भी दिखाई देता है। जैसे अगेन आप अपनी पावर में हो, अपनी अथॉरिटी में हो, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ रही है, आपकी वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। डेफिनेटली आप कॉन्फिडेंटली सर उठाकर जी पा रहे हो, वो वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। टारो से चेक करते हैं October 2024 आपके लिए Kaisa rahega. अगर इस मंथ आप में से कुछ लोगों का घर खरीदने का सपना है तो डेफिनेटली वो सपना पूरा होगा, ठीक है। टैरो यहाँ पे बता रहे हैं फ्रेंड्स कि कहीं ना कहीं ना आपके कंपिटिटर्स, आपके कलीग्स या आपके आसपास के लोग आपको डिमोटिवेट कर सकते हैं, आपके साथ कंपटीशन में उतर सकते हैं या फिर आपके साथ ना ऐसा व्यवहार कर सकते हैं जिससे आपको गुस्सा आ जाए, जिससे आपकी रेपुटेशन खराब हो जाए, जिससे आपकी करियर में प्रोग्रेस रुक जाए या जिससे आपका दिमाग ही चलना बंद हो जाए और आप अपने करियर पर फोकस करना ही बंद कर दें, ठीक है। लेकिन, लेकिन ये लोग अपनी चालों में कामयाब नहीं होंगे। कंपिटिटर हो या कलीग, जो भी आपसे जेलस कर रहे हैं, आपको उन पर गुस्सा तो आएगा, बट बहुत ही मैच्योर वे से अनएक्सपेक्टेड झगड़ों को, या फिर मैं बोलूँ अनयूजुअल या जिनका कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है, बेकार के झगड़ों को आप अवॉइड करोगे, अननेसेसरीली आर्ग्यूमेंट्स को आप अवॉइड करोगे। और कहीं ना कहीं हो सकता है कि आपके छोटे-मोटे आर्ग्यूमेंट्स और लड़ाई झगड़े कलीग से, कंपिटिटर से या आपके आसपास के लोग जो आपसे जेलसी रखते हैं उनके साथ हो जाएं, बट स्टिल सबको पीछे छोड़ते हुए, इग्नोर करते हुए आप आगे बढ़ोगे। एंड आप में से कुछ लोगों का फॉरेन ट्रिप, फॉरेन जाने का प्लान भी सक्सेसफुल होता हुआ दिखाई देता है इस मंथ। आप अपनी अथॉरिटी में रहोगे, पावर में रहोगे एंड जो प्लान्स, जो लोग या जो रिश्ते आपके करियर में ब्लॉकेज क्रिएट कर रहे हैं उनके साथ आप एक डिटैचमेंट मोड में भी आते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स अगर मैं जोडियक्स की बात करूँ तो Aries, Leo, Sag, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra and Aquarius energy बहुत प्रोमिनेंट है। ऑलराइट, थोड़ा सा और चेक करते हैं। फ्रेंड्स ये रीडिंग आपसे कितनी रेजोनेट कर रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ज़्यादा क्लैरिटी के लिए आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं। ईजिली मुझे व्हाट्सएप कर कर एंड मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, जाएँ जाकर ईजिली चेक करें एंड पर्सनल रीडिंग्स बुक कराएँ जिसमें सिर्फ आपकी बात होगी। ठीक है, ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स इस मंथ में ना you know आप अपने करियर में फास्ट और फ्यूरियस वे से आगे बढ़ेंगे। क्या पीछे छूट गया, और you know क्या पास्ट था, क्या चीज़ें आपके लिए वर्क नहीं करी, उन चीज़ों के बारे में आप सोचेंगे नहीं, ध्यान नहीं देंगे, कंसीडर नहीं करेंगे। ऐसा भी लग रहा है कि आप आइसोलेटेड रहना पसंद करेंगे, खुद के करियर, खुद के स्किल्स एंड खुद की नॉलेज को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। तो ओवरऑल ये मंथ इम्प्रूवमेंट का है, प्रोग्रेस का है, विक्ट्री का है एंड आपका मैक्सिमम फोकस आपका करियर, आपका पैसा, आपकी इम्प्रूवमेंट और स्टेबिलिटी रहेगी इस मंथ। आप में से कई लोग इस मंथ गाड़ी ले सकते हैं खुद की, ठीक है, या नई गाड़ी ले सकते हैं या पुरानी गाड़ी को रिप्लेस करा सकते हैं। रिकवरी, तो अगर आप में से कुछ लोग फाइनेंसेस में कर्ज़ों को लेकर, ठीक है, डेप्ट को लेकर परेशान थे, तो ऐसा लग रहा है कि वो भी आप इस मंथ उतारने शुरू कर देंगे। ऐसा लग रहा है कि कहीं से आपको कोई कम्युनिकेशन इस मंथ रिसीव होगा जो कि आपके करियर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा। ठीक है, किसी का ऑफिस का call letter, appointment letter, promotion letter, clients के कुछ बेस्ट रिव्यूज़ या कुछ बहुत ही बेहतरीन अपडेट्स आपको मिलेंगी, जिसके बाद आप बहुत ही ब्लेस्ड फील करेंगे। Choose a new direction. Universe ऐसा भी सिग्नल दे रहा है कि अगर किसी जॉब में या किसी वर्क में आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप एक न्यू डायरेक्शन चूज़ करेंगे, new work, new job choose करेंगे एंड वहाँ अपने आप को स्टेबल करेंगे। Don't stop. ऐसा लग रहा है इस मंथ आप बहुत ही पैशनेट रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे और करियर के साथ साथ गुड लक। रोमांस भी आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हैं। रिकवरी बता रहा है गुड हेल्थ आपकी लाइफ में आ रही है। तो ओवरऑल ये पूरा मंथ आपके लिए सो मच ऑफ ब्लेसिंग्स लेकर आ रहा है। और एडवाइस आपके लिए सिर्फ इतना सा है कि आपको अपनी हेल्थ पर ध्यान देना है एंड जो थिंग्स वर्क नहीं कर रही हैं उनके लिए न्यू डायरेक्शन चूज़ करनी है, थकना नहीं है, परेशान नहीं होना, फुल एनर्जी के साथ लाइफ में आगे बढ़ना है। All right friends, thank you so much for watching. अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे न्यू रीडिंग के साथ। Bye bye, have a good day.